Hello everyone, welcome back to Parcham. To the point series में आज हम दो इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं विथ PYQs। कौन कौन से हैं वो दो टॉपिक? पहला है Civil Disobedience Movement, मतलब हमारा सविनय अवज्ञा आंदोलन, एंड सेकंड है Round Table Conference, जिसे हम गोल मेज सम्मेलन कहते हैं। तो तीन अलग-अलग कॉन्फ्रेंस के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और काफ़ी सारे क्वेश्चन है। पहले मैं आपको फटाफट से थ्योरी बता देती हूँ, उसके बाद हम देखेंगे वो सारे क्वेश्चंस, और थ्योरी पढ़ने के बाद आपका टेस्ट भी हो जाएगा, कितनी बातें आपको समझ में आई हैं। यहाँ पर मैंने पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर का भी एनालिसिस किया है। ये सारे के सारे क्वेश्चन SSC CGL में आए हुए क्वेश्चन है पिछले फाइव इयर्स में। मैंने इनका स्क्रीनशॉट भी आप लोगों की मदद के लिए लगाया हुआ है, जिससे आप समझ सकें कैसे क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम होकर आते हैं। तो पहले हम CGL में आए हुए क्वेश्चंस को देखते हैं, फिर थ्योरी पढ़ेंगे और फिर बाद में और भी MCQ and PYQ को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो के एंड में आपको एक क्वेश्चन ऑफ द डे होगा, जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड कर देंगे। सही आंसर भी मैं आपको वहीं पे दे दूंगी। अब बात करते हैं नोट्स के बारे में। तो देखिएगा टू द पॉइंट सीरीज है तो सारे पॉइंट्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, तो आप हैंड रिटन नोट्स भी प्रिपेयर कर सकते हैं। अदरवाइज आज की क्लास की जो पीडीएफ है वो हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल होगी, तो वेबसाइट से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। ऑलमोस्ट तीन या चार टॉपिक ही हमारे modern history के बचे हुए हैं। उसके बाद हम medieval history to the point start करेंगे। इसके पहले कि अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो Playlist तैयार है, Playlist में आप टू द पॉइंट वीडियो देख सकते हैं। सारे के सारे वीडियो modern history के वहाँ पे अपलोड कर दिए गए हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो ये कुछ PYQs हैं, जैसे कि यहाँ पे बात हो रही है कि जो रोलेक्ट एक्ट पास हुआ था 1919 में, allow detention of political prisoners without trial, तो कितने समय के लिए जो पॉलिटिकल, अ, व्यक्ति थे उनको जेल में डाला जा सकता था विदाउट ट्रायल, तो आंसर था टू इयर्स, दो सालों के लिए ये पूरा क्लॉज बनाया गया था। इस रोलेक्ट एक्ट को हमने ब्लैक कानून या काला कानून भी कहा है। इस पे मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, आप Playlist में जाके देख लीजिएगा। ये देखिए SSC CGL का प्रश्न है, आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट इसका यहाँ पर लगाया हुआ है। नेक्स्ट है, in which of the following year was the second round table conference in London held. तो second round table conference London में कब हुई थी? तो आंसर हो जाएगा 1931 में सेकेंड Round Table Conference हुई थी, जिसको अटेंड करने जाते हैं महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी केवल और केवल एक ही सेकेंड मतलब Round Table Conference में जाते हैं, वो होती है सेकेंड Round Table Conference. तो टोटल कितनी Round Table Conference होती है? तो total three round table conference होती है, जिसके बारे में डिटेल में अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ऑप्शन वन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ये भी CGL का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग मैसेकर के कारण उसके प्रोटेस्ट में नाइटहुड का टाइटल किसने वापस कर दिया था? तो जलियांवाला बाग मैसेकर पर भी वीडियो बनाया हुआ है, आप सभी को पता है रविन्द्रनाथ टैगोर जी, इन्होंने अपने नाइटहुड के टाइटल को वापस कर दिया था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन पे मत जाना, ये उस व्यक्ति का है, उस स्टूडेंट का जिसने ऑप्शन वन चूज किया था, लेकिन करेक्ट आंसर क्या है? रविन्द्रनाथ टैगोर है। ऑप्शन टू यहाँ पे करेक्ट है।
नेक्स्ट बात करेंगे which of the following statement is correct with reference of to the Karachi session of the Congress in 1931। तो पहला क्वेश्चन तो आपको यहाँ पे क्लियर हो गया कि जो आईएनसी का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1931 का सेशन होता है वो कहाँ होता है, कराची में होता है। क्लियर। अब कराची सेशन में कौन सा, के रेफरेंस में कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, तो आंसर हो जाएगा Gandhi Irwin pact was ratify. यहाँ पे गांधी इरविन पैक्ट को रेटिफाई किया गया था कराची सेशन में। ऑब्वियसली बात है, क्विट इंडिया वाला तो अपना 1942 की बात है और यहाँ पे 1931 की बात हो रही, तो ये हो नहीं सकता। खिलाफत मूवमेंट 1990 में पहले ही खत्म हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे Mahatma Gandhi presidented over the session, और मैंने आपको यहाँ पे बताया हुआ है कि महात्मा गांधी जी ने केवल और केवल एक ही सेशन को प्रेसिडेंट किया है, एक ही सेशन को होस्ट किया है, वो है आपका 1924 का बेलग्राम सेशन। तो इस सेशन के प्रेसिडेंट हो नहीं सकते, तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, गांधी इरविन पैक्ट को रेटिफाई किया गया था 1931 के कराची सेशन में। कितना अच्छा प्रश्न है, सारे के सारे पॉइंट को यहाँ पे रिकॉल करा दिया गया है। नेक्स्ट है थर्ड Round Table Conference कब हुई थी, तो लंदन में हुई थी ये भी थर्ड Round Table Conference. और थर्ड Round Table Conference हुई थी 1932 में, 1932 में थर्ड Round Table Conference होती है, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है स्वराज पार्टी का फॉर्मेशन किसने किया था, तो आप सभी को मैंने बताया हुआ है कि चौरी चौरा इंसिडेंट जब हुआ था उसके बाद महात्मा गांधी जी ने क्या किया, जो असहयोग आंदोलन चल रहा था उसको वापस ले लिया, जिससे कई सारे पॉलिटिकल लीडर नाराज हो गए, जिनमें से दो थे मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास। उन दोनों ने मिलकर फर्स्ट जैन फर्स्ट जैन 1923 को एक पार्टी का फॉर्मेशन किया, जिस पार्टी का नाम था स्वराज पार्टी। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा option number four, option number four is the right answer. अब अगला प्रश्न SSC में पूछा गया है पहली Round Table Conference के बारे में। देखो पहली भी पूछ ली, दूसरी भी पूछ ली और तीसरी भी पूछ ली, तो आप समझ सकते हो पिछले पांच सालों में ही तीन ही कॉन्फ्रेंस पूछ डाली। तो ये Round Table Conference बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो सही आंसर हो जाएगा 1930 में पहली Round Table Conference हुई थी। तो Round Table Conference से जुड़े हुए जितने भी फैक्ट हैं आज आप सारे सीख जाओगे, तो कोई भी क्वेश्चन आपका यहाँ पे गलत होने वाला नहीं है। अगर सेशन पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हो, क्योंकि आप समझ रहे होंगे कि ये सेशन कितने इंपॉर्टेंट है। आपको किसी और बुक से history पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने सारे के सारे टू द पॉइंट history के सेशंस को अटेंड कर लिया। नेक्स्ट बात करेंगे, देखिएगा ये क्वेश्चन फिर से घुमा के पूछा है कि वो व्यक्ति कौन से हैं जिनको नोबेल प्राइज दिया गया था 1913 में और नाइटहुड का टाइटल दिया गया था 1915 में, और नाइटहुड के टाइटल को उन्होंने 1919 में वापस कर दिया था। तो वो व्यक्ति है Rabindranath Tagore. Option three is the right answer. ठीक है, ऑप्शन तीन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा जो शांति निकेतन आश्रम है ना, उसको भी यूनेस्को टेंटेटिव लिस्ट में शामिल किया है। तो ऑलरेडी रविन्द्रनाथ टैगोर जी न्यूज में है। तो करंट अफेयर्स और स्टैटिक बड़ा बड़ा ही घनिष्ठ रिश्ता होता है, तो रिलेशन इनका बहुत ही गहरा होता है, क्योंकि जो चीजें करंट में होती हैं वहीं से स्टैटिक फ्रेम होते हैं। तो ऑप्शन थ्री बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ठीक है, चलिए रविन्द्रनाथ टैगोर जी की बायोग्राफी भी मैंने डिस्क्राइब की हुई है, तो सेपरेट Playlist है, आप वहां पे जाके इंपॉर्टेंट इंडियन हीरोज की बायोग्राफी पढ़ सकते हैं, तो सारे पॉइंट वहां से भी कवर हो जाएंगे।
तो पहले हम बात करते हैं कुछ थ्योरी क्वेश्चंस के बारे में, सॉरी कुछ थ्योरी पोर्शन के बारे में, उसके बाद हम एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं कि जो Civil Disobedience Movement है वो क्यों शुरू हुआ था और Round Table Conference का क्या बैकग्राउंड है। तो जैसे कि मैंने बताया था, हमारे देश में एक एक्ट आता है which is government of India act 1919, जिसे हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म कहते हैं। इसके बाद यहाँ पे डिसाइड होता है कि 10 साल के बाद एक कमीशन बनाया जाएगा और वो कमीशन भारत आएगा और आके हमारे देश के एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म को करने का काम करेगा। तो एक सा, सात मेंबर का एक कमीशन बनाया जाता है जिसको हम बोलते हैं साइमन कमीशन। साइमन कमीशन का फॉर्मेशन 1927 में होता है और 1928 में ये कमीशन भारत आता है। लेकिन इस कमीशन में कोई भी व्यक्ति भारतीय नहीं होता, तो पूरे देश में इसका काफी प्रोटेस्ट होता है। और उसके बाद जो secretary of state of India होते हैं, जो कि भारत के सचिव होते हैं लंदन में बैठे हुए, वो कहते हैं कि एक काम करो, आप ही लोग जो आपके पॉलिटिकल लीडर हैं, इंडियन लीडर्स हैं, वो ही हमारे देश के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाएं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर 1928 में एक नेहरू रिपोर्ट को पेश किया जाता है जो कि रिप्रेजेंट करते हैं मोतीलाल नेहरू। तो नेहरू रिपोर्ट 1928 दिसंबर में पेश की जाती है और कहा जाता है कि एक साल के अंदर ब्रिटिश गवर्नमेंट इस रिपोर्ट की बातों को इम्प्लीमेंट करे, ठीक है। रिपोर्ट कब पब्लिश हो रही है? दिसंबर 1928 में पब्लिश हो रही है। एक साल हो जाता है लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट कुछ नहीं करती, ना ही इस रिपोर्ट को इम्प्लीमेंट करती है और ना ही कुछ ओपिनियन अपने देती है, मतलब कोई भी रिस्पॉन्स देना इन्होंने बंद कर दिया दिसंबर 1929 में, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है, आईएनसी का सेशन होता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1929 का सेशन होता है, कहाँ पर? लाहौर में। वेरी इंपॉर्टेंट सेशन, तो याद रखेंगे 1929 में Lahore session होता है जिसके प्रेसिडेंट होते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। और इस इस सेशन में डिमांड की जाती है पूर्ण स्वराज की। यहाँ पे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी अपनी स्पीच में कहते हैं कि हम अपने आइडिया को चेंज करते हैं, हम अपने गोल को चेंज करते हैं, अब हमारा गोल डोमिनियन स्टेटस प्राप्त करना नहीं है, अब हमारा गोल क्या है, पूर्ण स्वराज है। तो इसलिए पूर्ण स्वराज की जो डिमांड रखी जाती है वो आईएनसी लाहौर के सेशन में रखी जाती है 1929 में। और थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 1929 में रावी नदी के किनारे, कौन सी नदी? रावी रिवर के किनारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी नेशनल फ्लैग को होस्ट करते हैं, तिरंगे को फहराने का काम करते हैं और इंकलाब जिंदाबाद के स्लोगन या नारे लगाए जाते हैं। और कहा जाता है कि हर साल 26 ऑफ जनवरी से हर साल 26 जनवरी 1930 से हर साल 26 जैन को हम पूर्ण स्वराज डे के रूप में सेलिब्रेट करेंगे। यही रीज़न है कि 26 जनवरी का दिन हमारे इतिहास में, हमारी history में बड़ा इंपॉर्टेंट है। यही रीज़न है कि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन नवंबर में बनकर तैयार हो गया, पर फिर भी 26 ऑफ जनवरी को हमने इसे फोर्स में लाया और 26 जनवरी को आज हम रिपब्लिक डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। रीज़न आपको क्लियर हो गया होगा कि 26 ऑफ जैन को ही हमने पूर्ण स्वराज डे के रूप में सेलिब्रेट करने का रिजोल्यूशन पास किया था लाहौर के सेशन में। क्लियर हो गई इतनी चीजें। अब यहाँ पे इंकलाब जिंदाबाद के नारे के साथ रावी नदी के किनारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा यहाँ पर तिरंगा फहराया गया।
इसके बाद Lahore session के बाद महात्मा गांधी जी ने अपनी यहाँ पर 11 डिमांड को प्रेजेंट किया। कितनी डिमांड? 11 डिमांड। याद रखेंगे महात्मा गांधी जी ने अपनी कितनी डिमांड रखी थी? 11 डिमांड Lahore session के बाद महात्मा गांधी जी ने रखी ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास और कहा कि आपको हम टाइमलाइन देते हैं थर्टी फर्स्ट जैन 1930 की, 31 जनवरी 1930 तक आप इन 11 डिमांड को या तो मान लो, एक्सेप्ट कर लो, या तो रिजेक्ट कर लो, है ना, या अपना ओपिनियन दे दो। अगर आप लोगों का कोई रिस्पॉन्स जनवरी 31 1930 तक नहीं आया तो हम एक मास मूवमेंट की शुरुआत करेंगे जिसका नाम क्या था? Civil Disobedience Movement, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन। बात समझ में आई? तो क्यों शुरू किया गया था ये बात आपको क्लियर हो गई होगी कि यहाँ पे 11 डिमांड गांधी जी ने रखी थी ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने और फाइनल अल्टीमेटम दिया था कि इन डिमांड को या तो एक्सेप्ट कर लो या तो रिजेक्ट कर लो, और डेडलाइन थी आपकी थर्टी फर्स्ट जैन 1930। अच्छा, वो 11 डिमांड क्या थी? तो 11 डिमांड नहीं, मैं कुछ इंपॉर्टेंट डिमांड्स आपको बताती हूँ। पहली बात तो गांधी जी ने कही कि यार ये जो आर्मी और सिविल सर्विसेज के जो पर्सन है उन पे हमारा खर्चा बहुत ज़्यादा है, तो आपको ये एक्सपेंडिचर जो है वो 50% रिड्यूस करना है। आप हमारे देश में क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट बनाइए। इसके अलावा इन्होंने कहा कि जो कोस्टल शिपिंग है फॉर इंडियन वो रिजर्व किया जाए, मतलब भारतीय जो है वो कोस्टल एरिया से शिपिंग कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, वो रिजर्व किया जाए इंडियंस के लिए। इसके अलावा लैंड रेवेन्यू को 50%, मतलब जो टैक्स है ना उनको 50% रिड्यूस करने की बात की गई। साथ ही साथ कहा गया कि जो सॉल्ट पे टैक्स लग रहा है आप उस टैक्स को हटाओ और ब्रिटिश गवर्नमेंट की जो मोनोपोली है कि केवल नमक बनाने का अधिकार ब्रिटिशर्स को है, वो मोनोपोली भी हटाओ। अब कोई भी व्यक्ति भारत का जो है वो नमक को बना सकता है और सॉल्ट पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो इस तरीके से कुछ नियम के साथ इन्होंने अपनी 11 डिमांड को रखा था, लेकिन ब्रिटिशर्स तो ब्रिटिशर्स हैं, उन्होंने इन सारे 11 डिमांड को मानने से मना कर दिया। ठीक है, इसलिए यहाँ पे जब 11 डिमांड मानने से मना कर दिया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, तो उसके बाद महात्मा गांधी जी ने सॉल्ट मार्च या फिर दांडी मार्च की शुरुआत की। किसकी शुरुआत की? दांडी मार्च। दांडी मार्च से भी एग्जाम में कई सारे प्रश्न बनते हैं, आइए हम उनको यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पे सॉल्ट टैक्स इतना बड़ा एजेंडा क्यों था? क्योंकि सॉल्ट टैक्स गवर्नमेंट के द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे इम्पोज किया जाता था। लगभग 65 टू 75% यहाँ पर टैक्स जो है वो सॉल्ट टैक्स से जनरेट होता था और लगभग 15% रेवेन्यू सॉल्ट टैक्स से ब्रिटिश गवर्नमेंट को मिलता था। तो एक तरीके से ये तो एट्रोसिटी है कि यार सॉल्ट पे आप टैक्स ले रहे हो, जो कि डेली मर्रा की चीज़ें हैं, डेली लाइफ में हमें सॉल्ट की ज़रूरत होती है। आज भी आप देखो ना, आप कुछ भी कुकिंग करने जा रहे होगे तो आपको सॉल्ट की डिमांड होती है। नमक कम हो गया, नमक ज़्यादा हो गया, खाने का टेस्ट बिगड़ गया, तो सॉल्ट की कितनी अहम भूमिका है आप यहाँ से समझ सकते हैं। इसलिए महात्मा गांधी जी के द्वारा जब 11 डिमांड्स को नहीं माना गया तो यहाँ पर दांडी मार्च की शुरुआत की गई।
ठीक है, तो यहाँ पे जो Civil Disobedience Movement का पहला फेज था या Civil Disobedience Movement की शुरुआत ही सॉल्ट लॉ से, सॉल्ट लॉ को ब्रेक करके दांडी मार्च से शुरुआत होती है। दांडी मार्च कब शुरू होती है? तो दांडी मार्च शुरू होती है ट्वेल्थ ऑफ मार्च 1930। ये दिनांक, ये दिन बिल्कुल रट लेना है, ऐसा का ऐसा एग्जाम में पूछा जाता है। तो 12 मार्च 1930 से सॉल्ट मार्च या फिर दांडी मार्च की शुरुआत होती है 78 फॉलोअर्स के साथ, जिनका मकसद होता है कि हमको यहाँ पे कोस्टल एरिया में दांडी में पहुंचना है, वहां पे नमक बनाना है और नमक कानून को तोड़ना है। तो ब्रेक सॉल्ट लॉ के लिए यहाँ पर दांडी मार्च की शुरुआत 78 फॉलोअर्स के साथ होती है और महात्मा गांधी जी इसे लीड कर रहे होते हैं। साबरमती आश्रम से दांडी मार्च की शुरुआत होती है और एंड कहाँ पे होता है? दांडी में। ठीक है, लगभग 240 माइल्स का डिस्टेंस ये फोर्टी, 78 फॉलोअर्स अटेंड करते हैं, फॉलो करते हैं और 24 डेज तक, लगभग 24 दिनों तक ये पूरी मार्च चलती है। ठीक है, इस दांडी मार्च को वाइट फ्लोइंग रिवर का नाम भी दिया है। आगे जाके कई सारे फॉलोअर्स जुड़ जाते हैं। 12 मार्च 1930 से ये दांडी मार्च की शुरुआत होती है, 24 दिनों तक ये दांडी मार्च चलती है और फाइनली 6 अप्रैल, 6 अप्रैल को 1930 में महात्मा गांधी जी पहुंचते हैं दांडी, वहां पे नमक कानून, नमक बनाते हैं और सॉल्ट लॉ को ब्रेक करते हैं। क्लियर। और इसके अलावा उसके बाद वहां पे वो शुरुआत करते हैं किसकी? Civil Disobedience Movement की, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन को लॉन्च कर दिया जाता है। और महात्मा गांधी जी कहते हैं कि जब तक हम यहाँ पे इंडिपेंडेंस अचीव नहीं कर लेते हैं, मैं साबरमती आश्रम नहीं लौटूंगा। ये यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि शपथ लेने का काम महात्मा गांधी जी करते हैं। तो ये कुछ बातें थी जो आपको दांडी मार्च के बारे में पता होनी चाहिए। इस तरीके से जैसे कि महात्मा गांधी ने सॉल्ट मार्च निकाली थी, दांडी मार्च निकाली थी साबरमती आश्रम से लेकर दांडी तक, वैसे ही देश के अलग-अलग कोनों में अलग-अलग लीडरशिप में दांडी मार्च या सॉल्ट मार्च की शुरुआत हो जाती है। जैसे कि तमिलनाडु का रीजन, तो तमिलनाडु के रीजन में लीड कर रहे होते हैं सी राजगोपालाचारी। ये तिरुचिरापल्ली से लेकर तिरुचिरापल्ली से लेकर वेदर, वेदरनियम तक अपनी मार्च करते हैं और सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने का काम करते हैं तमिलनाडु की रीजन में। असम में भी सत्याग्रही मार्च करते हैं साल्ट स्टेट से लेकर बंगाल तक और मैन्युफैक्चर करते हैं सॉल्ट का। आंध्र प्रदेश में भी कई सारे मिलिट्री कैंप जो है वो सत्याग्रह को सपोर्ट कर रहे होते हैं। ठीक है, इसी सॉल्ट मार्च के दौरान जवाहरलाल नेहरू जी को अरेस्ट कर लिया जाता है फोर्टीन ऑफ अप्रैल को, क्योंकि वो सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने का काम करते हैं। फिर प्रोटेस्टर जो है वो प्रोटेस्ट करना शुरू कर देते हैं मद्रास, कैलकाटा, कराची में। ठीक है, और यहाँ पर देखेंगे कि 4 मई को 1930 में महात्मा गांधी जी जो यहाँ पे गुजरात में गुजरात में धरसना सॉल्ट वर्कर है उनको स्ट्राइक करने के लिए कहते हैं, लेकिन गांधी जी को अरेस्ट कर लिया जाता है। तो इसलिए इस सॉल्ट वर्क वर्कर्स की जो स्ट्राइक होती है उसको बाद में लीड कौन करते हैं? अब्बास, अब्बास तायब जी और सरोजनी नायडू। तो मैं आपको बता दूं कि महात्मा गांधी जी को जब सॉल्ट मार्च के दौरान जेल में डाल दिया जाता है तो पूरे के पूरे मूवमेंट को लीड करने का काम कौन कर रहे होते हैं? अब्बास तैयब जी कर रहे होते हैं। और सरोजनी नायडू जी भी जो है वो सॉल्ट वर्कर की प्रोटेस्ट में सहयोग कर रही होती है। तो इस तरीके से पूरा मास मूवमेंट शुरू होता है जिसे हम दांडी मार्च कहते हैं।
अब दांडी मार्च जब जैसे ही खत्म होता है वहीं से शुरुआत होती है सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट की, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन की। इस आंदोलन की कुछ बेसिक बातें मैं बताती हूँ, कुछ फीचर्स क्या हैं। तो इस आंदोलन में बड़ी संख्या में वीमेन्स ने भी पार्टिसिपेशन दिखाया था। इसके जो इंपॉर्टेंट लीडर थे, मतलब जो फीमेल लीडर्स थे, वो थी कस्तूरबा गांधी, कमला देवी चट्टोपाध्याय, अवंतिका बाई गोखले, लीलावती मुंशी, हंसबेन मेहता एंड सरोजिनी नायडू। ये कुछ सत्याग्रही थे। लार्ज स्केल पे वीमेन्स का पार्टिसिपेशन यहाँ पे देखने को मिलता है और गांव के लोगों के द्वारा भी इस मूवमेंट में अपना रजिस्ट्रेशन कराया गया था। ठीक है, इसका मोटो क्या था? नॉन वायलेंस, मतलब हमें हिंसा नहीं करनी है, बस अपनी बातों को रखना है प्रोटेस्ट करते हुए, मतलब सरकार की कोई भी बातें हम नहीं मानेंगे और शांतिपूर्ण तरीके से हम प्रोटेस्ट करेंगे। इस तरीके से सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट की शुरुआत होती है। अच्छा, नेहरू रिपोर्ट तो आ चुकी है, नेहरू रिपोर्ट तो पहुंच चुकी है 1928 में ब्रिटिशर्स के पास। अब जो साइमन कमीशन बना था ना, साइमन कमीशन ने भी अपनी रिपोर्ट 1930 में दे दी। तो अब ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास दो रिपोर्ट है, एक नेहरू रिपोर्ट है और एक साइमन कमीशन की रिपोर्ट है। इसलिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या कहा, इन्होंने कहा कि आप लोग जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं, अलग-अलग पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो सभी लोग लंदन में आइए और लंदन में हम आयोजित करते हैं round table conference, जहां पर हम साइमन कमीशन की रिपोर्ट और नेहरू रिपोर्ट पे डिटेल में डिस्कशन करेंगे और फाइनली हम तैयार करेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल ड्राफ्ट, जिस किस तरीके से भारत का कॉन्स्टिट्यूशन रन होना चाहिए। और इसी का कंक्लूजन है, round table conference का ही कंक्लूजन होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, जिसको हम आने वाले सेशन में पढ़ेंगे। तो पहले अब हम जान लेते हैं round table conference के बारे में। क्लियर है? तो round table conference होती है 1930 से लेकर 32 के बीच में। ये सीरीज ऑफ कॉन्फ्रेंस होती है, तीन यहाँ पे टोटल कॉन्फ्रेंस कंडक्ट होती है नवंबर 1930 से लेकर दिसंबर 1932 तक। ठीक है, they were conducted as per the recommendation of Jinnah. ये जो round table conference क्यों हो रही है? क्योंकि रिकमेंडेशन किसने दिया है? मोहम्मद अली जिन्ना ने और लॉर्ड इरविन ने दिया है। और उस समय जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर है वो है मैकडोनल्ड्स। तो यहाँ पे जो साइमन कमीशन की रिपोर्ट है और नेहरू रिपोर्ट है, उन पर डिस्कशन करने के लिए round table conference हो रही है और यहाँ पे डिमांड रखी जा रही है self rule, self government and Swaraj के बारे में। हालांकि ये तीनों कॉन्फ्रेंस सक्सेसफुल नहीं होती है, ठीक है, लेकिन बाद में इसका कंक्लूजन क्या निकलता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 निकलता है। इन तीनों कॉन्फ्रेंस में दो बड़े लीडर थे जो तीनों कॉन्फ्रेंस को अटेंड करते हैं, एक है बाबा साहब अंबेडकर और एक है तेज बहादुर सप्रू। इन दोनों का नाम आपको याद रखना है, बाबा साहब अंबेडकर और तेज बहादुर सप्रू। ये दो वो पॉलिटिकल लीडर हैं जो तीनों की तीनों कॉन्फ्रेंस में शामिल होते हैं। केवल और केवल सेकेंड नंबर की कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें कांग्रेस का कोई भी व्यक्ति या फिर महात्मा गांधी पार्टिसिपेट करते हैं। आइए एक एक करके इन कॉन्फ्रेंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। First round table conference नवंबर 1930 से लेकर जनवरी 1931 तक चलती है। ठीक है, और ये कॉन्फ्रेंस कहाँ होती है? लंदन में। Royal Gallery House of Lords at London में यहाँ पे कॉन्फ्रेंस होती है और इस कॉन्फ्रेंस को लीड या चेयर कर रहे होते हैं British prime minister Ramsay MacDonald. यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट की तीन अलग अलग पार्टीज, मतलब जो ब्रिटेन की पार्टीज होती है ना, तो ब्रिटेन की तीन अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी के 16 डेलीगेट शामिल होते हैं। अगर बात करते हैं इंडियंस के बारे में, कितने भारतीय यहाँ पे शामिल हुए, तो देखिएगा 74 डेलीगेट्स। याद रखेंगे ये डेटा बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहली round table conference में 74 डेलीगेट्स इंडिया से जाते हैं कहाँ पे? लंदन, और पहली round table conference में शामिल होते हैं। ठीक है, तो पहली round table conference पे तेज बहादुर सप्रू एक डिस्कशन मूव करते हैं, मतलब एक रेजोल्यूशन पास करते हैं तेज बहादुर सप्रू, जहां पे डिस्कशन होता है ऑल इंडिया फेडरेशन के बारे में। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू जी यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। इसके अलावा कांग्रेस का कोई भी व्यक्ति, महात्मा गांधी जी भी, कोई भी व्यक्ति फर्स्ट Round Table Conference में शामिल नहीं होता। बाबा साहब अंबेडकर यहाँ पे शामिल होते हैं और वो डिमांड करते हैं जो अनटचेबल है, जो हरिजन है, दलित हैं, उन लोगों के लिए सेपरेट इलेक्टोरल की बात यहाँ पे डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के द्वारा रखी जाती है पहली Round Table Conference में। लेकिन इतनी बड़ी पार्टी है कांग्रेस पार्टी, उसका कोई भी रिप्रेजेंटेटर यहाँ पे शामिल नहीं हुआ, तो कैसे हम कोई डिस्कशन कर सकते हैं, कैसे हम किसी कंक्लूजन पे पहुंच सकते हैं? तो जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर होते हैं रैमसी मैकडोनल्ड, वो गवर्नर को, वायसराय को कहते हैं, मतलब इरविन को कहते हैं, लॉर्ड इरविन को, कि आप महात्मा गांधी जी के साथ बातचीत करो और उनको कन्विंस करो कि वो आकर यहाँ पे Round Table Conference में शामिल हो, तभी तो हम किसी कंक्लूजन पे पहुंचेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा सेकंड Round Table Conference होने के पहले यहाँ पे शुरुआत होती है गांधी इरविन पैक्ट, जिसको सरोजनी नायडू ने दो महात्माओं का मिलन कहा है। तो यहाँ पे गांधी इरविन पैक्ट होता है जो कि महात्मा गांधी जी और उस समय के जो वायसराय होते हैं लॉर्ड इरविन के बीच में होता है। और यहाँ पे लॉर्ड इरविन पूरी कोशिश करते हैं कि महात्मा गांधी जी को किसी भी तरीके से कन्विंस करें कि वो सेकेंड Round Table Conference में प्रेजेंट हो लंदन में। क्लियर है? The Congress had boycotted the first conference, पहली कॉन्फ्रेंस को कांग्रेस ने बायकॉट किया और फिर फाइनली तेज बहादुर सप्रू, एम आर जयकर और वी एस श्रीनिवास शास्त्री के रिकमेंडेशन पे यहाँ पे तैयारी की गई कि महात्मा गांधी जी और लॉर्ड इरविन आपस में बातचीत करें, जिसे हम गांधी इरविन पैक्ट के नाम से जानते हैं। और गांधी इरविन पैक्ट में दो इंपॉर्टेंट कंडीशंस थी। पहली कंडीशन ये थी कि इरविन ने कहा कि महात्मा गांधी जी से कि आप ये जो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट रन कर रहे हैं आप इसको यहीं पे रोक दीजिए, और दूसरी बात आप सेकंड Round Table Conference में आइए लंदन। ये डिमांड रखी थी किसने? लॉर्ड इरविन ने। तो गांधी जी की भी ऑब्वियसली बात है कुछ डिमांड्स तो होंगी ही। गांधी जी ने भी कुछ डिमांड रखी थी, जैसे कि गांधी जी ने कहा कि ठीक है हम सभी ना अवज्ञा आंदोलन को रोक देंगे, हम सेकंड Round Table Conference में शामिल भी होंगे, लेकिन आपको हमारी कुछ बातें माननी पड़ेंगी। पहला तो ये जो सॉल्ट टैक्स है उसको हटा दो एक पूरी तरीके से।
इसके अलावा जो रेंट, अ, लैंड रेवेन्यू लग रहा है 50%, तो आप वो रेवेन्यू को कम करो। इसके अलावा आप जो खर्चा करते हो आर्मी पे इतना ज़्यादा एक्सपेंडिचर हो रहा है उसको भी 50% तक रिड्यूस करो। जितने भी प्रिजनर्स हैं, पॉलिटिकल प्रिजनर्स, उन सबको आप रिहा कर दो। अगर किसी पे भी डेथ पेनाल्टी, मतलब, अ, किसी ने वायलेंस ना किया हो, हिंसा ना की हो, किसी को मारा ना हो, ऐसे पॉलिटिकल प्रिजनर्स जो हैं आपकी जेल में, उन सारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स को आप छोड़ दो। ये सारे डिमांड महात्मा गांधी जी ने रखी। तो बिल्कुल इरविन ने उनकी सारी डिमांड्स को मान लिया और जिसके बाद finally second round table conference में महात्मा गांधी जी जाते हैं अपने राजपुताना जहाज से, कहाँ पे? लंदन। ठीक है, तो जहाज का नाम भी याद रखना है, राजपुताना। अच्छा, ये जो सेकंड नंबर की round table conference होती है ना, इसमें सरोजनी नायडू, मदन मोहन मालवीय, घनश्याम दास बिरला, मोहम्मद इकबाल, सर मिर्जा इस्माइल जो कि दीवान होते हैं मैसूर के, एस के दत्त, सर सैयद अली इमाम, ये सब लोग भी गांधी जी के साथ जो हैं वो कहाँ पहुंचते हैं? लंदन पहुंचते हैं। अब लंदन जब पहुंचते हैं तो यहाँ पे अगेन बाबा साहब अंबेडकर अपनी डिमांड रखते हैं कि जो अनटचेबल है, अनटचेबल के लिए सेपरेट इलेक्टोरल होना चाहिए। और उसी समय जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो कम्युनल रिवॉर्ड भी लेकर आते हैं। तो गांधी जी से नाराज हो जाते हैं कि जो अनटचेबल है, जो दलित वर्ग है या जो आपके हरिजन है, वो तो हिंदू कम्युनिटी ही है, आप अगर सेपरेट इलेक्टोरल की बात करोगे तो वो तो हिंदू कम्युनिटी से अलग हो जाएंगे। तो उन्होंने इस बात को खारिज कर दिया और वापस वो लंदन लौट कर आ जाते हैं, लंदन से वापस इंडिया लौट कर आ जाते हैं। इस तरीके से सेकेंड round table conference भी सक्सेसफुल नहीं रहती और जब वो इंडिया लौट कर आते हैं और वापस से शुरुआत कर देते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की, मतलब सेकेंड फेज शुरू हो जाता है civil disobedience movement का। तो याद रखेंगे कि अगर पूछा जाए कि second phase civil disobedience movement का कब शुरू हुआ, तो आंसर हो जाएगा सेकेंड round table conference के सक्सेसफुल ना होने के बाद। डन। आइए पहले हम थर्ड round table conference को भी जान लेते हैं। तो third round table conference नवंबर दिसंबर 1932 में होती है। ये लास्ट सेशन होता है आपका round table conference का, जिसमें 46 डेलीगेट्स जो है इस सेशन को अटेंड करते हैं। क्लियर, जिसमें कांग्रेस का कोई भी व्यक्ति यहाँ पे शामिल नहीं होता है। क्लियर इतनी चीजें। इसके अलावा यहाँ पे from the September 1931 until March 1933 under the supervision of the secretary of state for India sir Samuel Hoare, उस समय जो भारत के सचिव होते हैं वो सर सैमुअल हॉरे होते हैं। उनके रिप्रेजेंटेशन में कई सारी बातों पर डिस्कशन होता है और finally government of India act 1935 तैयार होता है। तो आने वाले सेशन में हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के ऊपर डिस्कशन करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे second phase of civil disobedient हमने कहा कि सेकंड round table conference यहाँ पे फेल हो गई और यहाँ पे फाइनली गांधी जी जब लौट कर आते हैं और उन्होंने civil disobedience movement की शुरुआत की, जिसके कारण ब्रिटिशर्स ने महात्मा गांधी जी को अरेस्ट कर लिया और अरेस्ट करने के बाद कहाँ पे भेज दिया? पुणे। पुणे की यरवदा जेल में गांधी जी को रखा गया। ठीक है, अब गांधी जी को पता था यहाँ पे कि उन्हें कुछ ना कुछ एक्शन लेना ही पड़ेगा, नहीं तो हमारे देश का और भी ज़्यादा पार्टीशन हो जाएगा। अगर हर एक व्यक्ति अलग या सेपरेट इलेक्टोरल की डिमांड करेगा तो ये तो हमारे देश के हित में नहीं है। तो गांधी जी यहाँ पे अनशन पे बैठ जाते हैं और कह-, कहते हैं कि मैं जब तक ये रिवॉर्ड, जो कम्युनल रिवॉर्ड आया है उसको वापस नहीं ले लिया जाता तब तक मैं खाना नहीं खाऊंगा। तो हालत, हालत बहुत ख़राब होती जाती है महात्मा गांधी जी की। महात्मा गांधी जी की हालत क्या होती जाती है, काफ़ी ख़राब होती जाती है कि यार महात्मा गांधी जी खाना नहीं खाएंगे तो देश में तो अगर सेपरेट इलेक्टोरल की बात दलितों की मान भी ला, जा, मान ली जाती है तो भी क्लेम तो यही किया जाएगा अगर गांधी जी को कुछ हो गया कि हरिजनों के कारण महात्मा गांधी जी की मृत्यु हो गई या कुछ भी ऐसा अनहोनी हो गई, घटना घटित हो गई। तो यहाँ पे कई सारे लीडर्स जो है वो बाबा साहब अंबेडकर को बोलते हैं कि आप जाइए, पुणे जाइए और महात्मा गांधी जी से मुलाकात कीजिए, जिसे हम पूना पैक्ट कहते हैं। जिसे हम क्या कहते हैं, पूना पैक्ट कहते हैं। पूना पैक्ट कहाँ होता है, यरवदा जेल में होता है 1932 में। किसके बीच में होता है, महात्मा गांधी और बल्लभ अपना बाबा साहब अंबेडकर के बीच में। आइए इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो महात्मा गांधी जी यहाँ पर कहते हैं कि देखिएगा, जो आपके दलित वर्ग है या जो हरिजन है वो हिंदू कम्युनिटी का हिस्सा है, हम उनको रिजर्वेशन देते हैं, ना कि हम उनको सेपरेट इलेक्टोरल देंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर बाबा साहब अंबेडकर जी जो है वो रिजर्वेशन के लिए एग्री हो जाते हैं और टोटल 147 सीट जो है वो रिजर्व की जाती हैं डिप्रेस्ड क्लास के लिए। तो आपको इस डेटा को याद रखना है कि टोटल 147 सीट्स को रिजर्व किया जाता है डिप्रेस्ड क्लास के लिए और यहाँ पे फाइनल एग्रीमेंट साइन होता है between the Mahatma Gandhi and Baba Saheb Ambedkar, जिसे हमने पूना पैक्ट कहा है। और ये घटना 1932 की है, कहाँ पर, पुणे की यरवदा जेल में, इसलिए इसे हमने पूना पैक्ट कहा है। क्लियर है इतनी चीज़ें? तो वही सारी बातें डिटेल में लिखी है। डिटेल वीडियो देखने के लिए एक और जो सेपरेट history की Playlist है, आप वहाँ पे जाकर डिटेल वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर केवल मैं टू द पॉइंट डिस्कशन करूंगी जो एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं उनके आधार पर। क्लियर? अब गांधी जी के बिहाफ में मदन मोहन मालवीय जी इस पूना पैक्ट पे साइन करते हैं। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि पूना पैक्ट पे किसने साइन किए, तो मदन मोहन मालवीय जी ने पूना पैक्ट पे साइन किए। और यहाँ पे ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो 80 सीट्स दे रही थी डिप्रेस क्लास को और महात्मा गांधी जी ने 140 सीट्स जो है वो रिजर्व कर दी थी डिप्रेस क्लास के लिए। क्लियर है? तो ये सारी घटनाएं यहाँ पर हुई। आइए अब हम क्वेश्चंस को थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं। तो यहाँ से शुरू होता है आपका क्विज। आप मुझे बताइएगा कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोग सही सही कर पाए। पहला क्वेश्चन है कि दांडी मार्च की शुरुआत कब हुई थी? तो ट्वेल्थ ऑफ मार्च, 12 मार्च 1930 को दांडी मार्च की शुरुआत हुई थी और 6 अप्रैल को दांडी मार्च खत्म हुई थी दांडी में। साबरमती से दांडी के बीच की ये यात्रा थी। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, at which Congress session was the working committee authorised to launch a programme of civil disobedience. तो यहाँ पे जो सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई उसके लिए कांग्रेस के किस सेशन में रेजोल्यूशन पास किया गया था? तो Lahore session. कौन सा सेशन है? Lahore session 1929 वाला। ओके, तो ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, Gandhi ji started Dandi march from. तो दांडी मार्च की शुरुआत साबरमती आश्रम से की गई थी। कहाँ से की गई थी? साबरमती आश्रम से। और एंड कहाँ हुई थी? दांडी में हुई थी। दांडी में हुई थी। कितने दिन चली थी? 24 दिन, 24 डेज ये पूरी मार्च चली थी। ऑप्शन सी करेक्ट है।
The historic Dandi March is associated with, Dandi March का एसोसिएशन किससे है? सॉल्ट लॉ से, ऑब्वियस सी बात है, नमक कानून से है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है Prabhavati Devi was the freedom fighter of which field. तो प्रभावती देवी जी जो कि एक फ्रीडम फाइटर थी और जिन्होंने सिविल डिसओबीडियंट मूवमेंट और क्विट इंडिया मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया, ये किस रीजन से बिलोंग करती थी? तो आंसर हो जाएगा पटना। कहाँ से बिलोंग करती थी ये? पटना से बिलोंग करती थी। जब इन्होंने सॉल्ट लॉ बनाया, मतलब सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया, कानून बन-, को तोड़ा नमक बनाकर, तब इन्हें भागलपुर जेल में अरेस्ट कर दिया गया था। इन्होंने महिला चक्रा समिति की भी शुरुआत की थी पटना में, जो कि महात्मा गांधी जी के चरखा आंदोलन को सपोर्ट करती थी। तो महिला चरखा समिति पटना में बनाई थी, किसने बनाई थी? प्रभावती देवी के द्वारा बनाई गई थी। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है the soldiers of Garhwal regiment refuse to fire on the revolutionaries in. तो यहाँ पे देखो गढ़वाल रेजिमेंट जो था उन्होंने मना कर दिया था कि जो फ्रीडम फाइटर्स है ना, जो आंदोलनकारी हैं, हम उन पे फायर नहीं करेंगे। कब? सिविल डिसओबीडियंट मूवमेंट के समय। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर हम, who of the following organize a march on the Tanjore coast to break the salt law in April in 1930। तो यहाँ पे तमिलनाडु के बारे में, साउथ इंडिया के बारे में बात हो रही है। तो साउथ इंडिया में कौन था जो सॉल्ट मार्च को लीड कर रहा था? तो आंसर हो जाएगा सी राजगोपालाचारी। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि तंजौर तो वही है ना तमिलनाडु में। तो इस तरीके से आप लिंक यहाँ पे बनाएंगे और आंसर करेंगे। नेक्स्ट है Gandhi ji stayed the foreign journalist in his Sabarmati ashram during the Dandi March. He was. तो यहाँ पे दांडी मार्च जो पूरी हुई थी ना, एक अमेरिकन जर्नलिस्ट था जिसने इस पूरे, सॉरी, एक ब्रिटेन का जर्नलिस्ट था जिसने इस पूरी मार्च को यहाँ पे अपनी भाषा में लिखा है और पब्लिश भी किया है। वो कौन था? वो था बेव मिलर। बेव मिलर, आपको इनका नाम भी याद रखना है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सॉरी, अमेरिकन जर्नलिस्ट था, पहले मैंने सही बोला था, अमेरिकन जर्नलिस्ट था ये बेव मिलर। नेक्स्ट बात करेंगे, after the arrest of Gandhi ji during the salt satyagraha, who took his place as the leader of movement. तो गांधी जी को अरेस्ट करने के बाद ये पूरा मूवमेंट किसके हाथों में चला गया था? Abbas Tyabji, option D. Next बात करते हैं, which of, which one of the following statement is not correct about the Mahatma Gandhi Dandi March. Dandi March के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट नहीं है? दांडी मार्च की शुरुआत 15 मार्च 1930 में हुई थी। दांडी मार्च साबरमती से शुरू हुई थी, 24 दिनों तक चली थी। It started from the Sabarmati ashram and ended at Dandi. It was all together a pedestrian march, एक पैदल यात्रा थी। तो बिल्कुल ये पैदल यात्रा थी, साबरमती आश्रम से शुरू हुई थी, दांडी में खत्म हुई थी, 24 दिनों तक चली थी, लेकिन ये 15 मार्च को शुरू नहीं हुई थी, ये 12 मार्च को शुरू हुई थी। क्लियर? तो पहला स्टेटमेंट गलत है, बाकी सारे स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। विच इवेंट अकर्ड फर्स्ट, इनमें से पहला कौन सा इवेंट पहले हुआ था? गांधी इरविन पैक्ट, ये तो 1931 में हुआ था। अराइवल ऑफ साइमन कमीशन 1928 में हुआ था। क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में हुआ था और दांडी मार्च 1930 में हुई थी। तो पहला मूवमेंट कौन सा हुआ था? साइमन कमीशन का भारत आना। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है।
नेक्स्ट है which of the following was one of the 11 demand of M K Gandhi. तो 11 डिमांड महात्मा गांधी जी के द्वारा रखी गई थी। ये 11 डिमांड में से कौन सी यहाँ पे है? यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का जो एक्सपेंडिचर है, जो खर्चा है, उसको 50% रिड्यूस किया जाए, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पे जो आर्म्स एक्ट है उसको चेंज करने की बात की गई थी, तो ये बात भी बिल्कुल सही थी। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, who among the following was the founder of Khudai Khidmatgar, जिसको लाल कुर्ती मूवमेंट भी कहते हैं। खुदाई खिदमतगार किसने शुरू किया था? तो ये खान अब्दुल गफ्फार खान ने शुरू किया था, जिन्हें हम फ्रंटियर गांधी भी कहते हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, option A is the right answer. Next है, in which of the following session Indian National Congress pass the resolution of fundamental rights and economic policy. Fundamental right का रेजोल्यूशन कहाँ पे पास हुआ था? Very important, Karachi session 1931, Karachi session of March 1931, option A is the right answer. Next है, महात्मा गांधी जी के द्वारा दांडी मार्च कितने डिस्टेंस की थी, कितने किलोमीटर की थी? तो आंसर हो जाएगा 240 माइल्स की। 240 माइल्स की आपकी दांडी मार्च थी, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट बात करेंगे, ये यूपीएससी 2005 का क्वेश्चन है, ठीक है। In the first round table conference doctor Baba Saheb Ambedkar demand demanded separate electoral for the depressed class. बिल्कुल बाबा साहब अंबेडकर ने दलित वर्ग के लिए सेपरेट इलेक्शन की बात की थी, तो पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है। In the Poona Pact special provision for the representation of the depressed people in the local body in the civil service were made. अब यहाँ पे जो पूना पैक्ट हुआ था इसमें स्पेशल प्रोविजन किए गए थे डिप्रेस्ड क्लास के लिए लोकल बॉडी और सिविल सर्विसेज के में। अगला है the Indian National Congress did not take part in the third round conference. तो बिल्कुल थर्ड Round Table Conference में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। लेकिन यहाँ पे सिविल सर्विस और लोकल बॉडी की तो बात हो नहीं रही, यहाँ तो, तो आपने लेजिस्लेटिव असेंबली, सेंट्रल असेंबली और आपके प्रांतों में जो इलेक्शंस होते हैं उसके लिए बात की गई थी। तो ऑप्शन टू बिल्कुल गलत हो जाएगा, पहला और तीसरा स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, Mahatma Gandhi undertook fast unto death in 1932 mainly because. तो यहाँ पे महात्मा गांधी जी ने कहा था 1932 में कि मैं जब तक मैं मर नहीं जाता तब तक मैं खाना नहीं खाऊंगा, फास्टिंग करता रहूंगा। क्यों कहा था ऐसा? बिकॉज वो नहीं चाहते थे कि यहाँ पे और भी ज़्यादा डिवीज़न हमारे देश में हो। क्योंकि वो क्यों इन्होंने कहा था? क्योंकि वो चाहते थे कि जो कम्युनल अवार्ड यहाँ पे अनाउंस किया है रैमसी मैकडोनल्ड्स के द्वारा उसे वापस ले लिया जाए। तो ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, consider the following statement. Lord Irwin promised release of all political prisoners except prisoners held guilty of violation. तो यहाँ पे इरविन ने कहा था कि जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको जेल से रिहा कर दिया जाएगा अगर वो हिंसा में इन्वॉल्व नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट सही है। यहाँ पे बोला गया था कि सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट को विथड्रॉ नहीं किया जाएगा, ठीक है, तो ये बात तो गलत है। Lord Irwin revoke the salt law, इन्होंने सॉल्ट लॉ को खत्म कर दिया था, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। तो दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है और पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा।
Karachi session of Congress March 1931 well known for, किस लिए जाना जाता है कराची सेशन? तो आपका फंडामेंटल राइट और नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम के रेजोल्यूशन के लिए जाना जाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है who replace Lord Irwin. Lord Irwin के बाद भारत का अगला वायसराय कौन बनता है? तो लॉर्ड लिनलिथगो बनते हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट है how many seat were reserve for the depressed class under the Poona Pact. Poona Pact के बाद डिप्रेस्ड क्लास के लिए कितनी सीट को रिजर्व किया गया था? तो एक सौ सैंतालीस, वन फोर्टी सेवन सीट्स रिजर्व थी। In which of the following session of round table conference Congress participation was there? तो केवल और केवल जो सेकंड नंबर की round table conference होती है वहां पर आपको कांग्रेस का रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलेगा, बाकी पहले और तीसरे में कोई भी व्यक्ति कांग्रेस का शामिल नहीं था। Who, uh, attended all the three round table conference? तीनों के तीनों round table conference को किसने अटेंड किया था? बाबा साहब अंबेडकर ने अटेंड किया था। क्लियर हो गए ये सारे के सारे आंसर्स आपको, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, the first round table conference was held on. पहली Round Table Conference 12 नवंबर को हुई थी 1930 में। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है with the objective of raising the moral and material status of the untouchable doctor Baba Saheb Ambedkar organise. तो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के द्वारा अनटचेबल के लिए बहिष्कृत हितकारिणी सभा की शुरुआत की गई थी। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। बहिष्कृत भारत भी बाबा साहब अंबेडकर की बुक का नाम है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। गांधी इरविन पैक्ट कब साइन किया गया था? तो गांधी इरविन पैक्ट 1931 में साइन किया गया था, 14 फरवरी। 14 फरवरी 1931 को इस पैक्ट को साइन किया था। Option number C is the right answer. Who was the Britain prime minister during the second round table conference? तो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे Ramsay MacDonald, option A. Find the correct answer. Gandhi was present in the first round table conference. Gandhi ji पहली Round Table Conference में थे, तो आंसर हो जाएगा नहीं थे, ये तो केवल सेकंड में थे। Second round table conference was successful, क्या ये सक्सेसफुल हुई थी? नहीं, गांधी जी तो वापस आ गए थे। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। पूछा है कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो कोई भी नहीं है। Option D is the right answer. Clear? Next question की तरफ बात करते हैं। Find the correct answer. Poona Pact was a amendment to the communal award. बिल्कुल पूना पैक्ट जो है वो कम्युनल अवार्ड का अमेंडमेंट किया गया था। Poona Pact was signed by the Baba Saheb Ambedkar, दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, both are the correct. Next है who set up Harijan Sevak Sangh. Harijan Sevak Sangh और हरिजन वीकली को शुरुआत करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो महात्मा गांधी जी का तो था हरिजन, है ना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। Mahatma Gandhi left Bombay from London for London to participate in the second round table conference as a Congress representative in the ship known as. तो महात्मा गांधी जी बॉम्बे से लंदन जा रहे हैं सेकंड Round Table Conference से पार्टिसिपेट करने के लिए राजपूताना जहाज से। कौन सी जहाज है?
राजपुताना नामक जहाज से। Option number D is the right answer. Next बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे, जिसका आंसर आप हमें कमेंट करके बताएंगे। ये चार इवेंट्स हैं जिनको आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बताना है। Gandhi begin Dandi March, Poona Pact, Gandhi Irwin Pact या Gandhi start fast unto death. तो कौन से इवेंट किस क्रम में हुए हैं वो आप अरेंज करेंगे। 4 2 3 1, 1 3 2 4, 1 3 4 2 या 1 2 4 3। सही आंसर आप हमें कमेंट में दीजिएगा, रिप्लाई भी मैं आपको वहीं पर प्रोवाइड कर दूंगी। आई होप आपको सारे पॉइंट्स यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे about the civil disobedient movement and the Dandi March. तो बाकी सारे वीडियोस को हम आने वाले सेशन में कवर करेंगे, जहां पर हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के बारे में, कैबिनेट मिशन के बारे में डिस्कशन करेंगे। आई होप आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर एंजॉय किया है सेशन तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। बाकी सारे बातें हम नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। Thank you, take care and bye bye.